आज की भागम भाग जिंदगी में ज़्यादातर लोग यौन समस्या से और कमजोरी से पीड़ित रहते हैं। इसकी दवाई के पीछे लाखों रुपया खर्च करते हैं, लेकिन इसका फ़ायदा इनको ज़्यादातर नहीं मिलता। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा सरल और सस्ता प्रयोग बताऊंगा जो महंगी दवाइयों से कई अधिक फायदेमंद है। आज मैं जंगली भिंडी का एक विशेष प्रयोग आपको बताऊंगा, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें।
हम जिस भिंडी को खाने में इस्तेमाल करते हैं उस भिंडी से ये जंगली भिंडी अलग होती है। इसकी खेती नहीं होती, ये अपने आप उत्पन्न होती है और एक से चार फीट ऊंची तथा सीधी बढ़ती है। इसके समस्त कांड पर रोए होते हैं और इसके पत्र एक समान तथा हरे रंग के होते हैं और पुष्प भिंडी के पुष्पों के सदस्य पीले रंग के होते हैं।
दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे हमारी हर नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे।
इसकी तीन से चार प्रजातियां पाई जाती है। जंगली भिंडी का पौधा आपको खेतों के मेड़ों पर खाली पड़ी और बंजर जमीन में भी आसानी से मिल जाता है।
जंगली भिंडी स्वाद में कड़वी, तीखी और मधुर होती है।
ये कफवात शामक और शीतल प्रकृति की होती है। इसके अलावा ये पेट को साफ करती है और आंख तथा हृदय के लिए हितकारी होती है। इसके पत्रों का गुणधर्म कामोत्तेजक होता है और कफ को दूर करने में फायदेमंद होता है। ये रक्त शोधक का काम करती है। ये पूरे शरीर का खून साफ करती है और कई प्रकार के चर्म विकारों को दूर करती है।
यौन दुर्बलता को नष्ट करने के लिए आज मैं जंगली भिंडी का एक विशेष प्रयोग बताने जा रहा हूँ, नोट कर लीजिए। सबसे पहले जंगली भिंडी की जड़ को लाए और इसे साफ करके ऊपर की छाल उतार लीजिए। ये छाल 100 ग्राम की मात्रा में ले और साथ में गुड़, बिना केमिकल वाला ऑर्गेनिक गुड़ होना चाहिए और ये गुड़ आपको इसके साथ 100 ग्राम मिला लेना है। दोनों को अच्छी तरह मिलाकर चने के समान गोलियां बनाए। इनमें से दो दो गोली सुबह, दोपहर और शाम दूध के साथ इसका प्रयोग करें। ये प्रयोग बिल्कुल सरल, सस्ता और महंगी दवाइयों से कहीं अधिक फायदेमंद है। इसका लाभ जरूर उठाएं।
इस प्रयोग से शीघ्र पतन और स्वप्न दोष तो दूर होता ही है, साथ में शरीर की ताकत कई गुना बढ़ जाती है। जो लोग शरीर से दुर्बल है, शारीरिक रूप से कमजोर है, ये लोग इसका सेवन जरूर करें। और इसकी जड़ को छांव में सुखाकर चूर्ण बनाकर इसका सेवन करते हैं तो गजब के फायदे मिलते हैं। इस प्रयोग से भी सभी प्रकार के वीर्य दोष दूर होते हैं और शक्ति बढ़ती है। दोस्तों, ये भिंडी शरीर की यौन दुर्बलता को मिटा देती है और शरीर को बलवान बनाती है।